Everyone, welcome back to my channel this side Siddhi and आज की वीडियो में आप सभी के लिए delhi university के लिए मेगा टेस्ट सीरीज़ लेकर के आई हूँ। आज की मेगा टेस्ट सीरीज़ आपकी सेवन्थ मेगा टेस्ट सीरीज़ होगी। इससे पहले हम ऑलरेडी कुछ seven six to seven test series already कर चुके हैं। जो भी स्टूडेंट जिसने भी वो टेस्ट सीरीज़ नहीं देखी, आप लोग जा करके playlist में चेकआउट कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज़ की playlist आप सबको भी मिल जाएगी, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आज का जो आपके लिए मैं टेस्ट सीरीज़ लेकर के आई हूँ उसका जो मेन टॉपिक है वो historiography है, क्योंकि आप सभी ने इंसिस्ट किया था कि मैम historiography पे क्वेश्चंस लेकर के आइए। Historiography के साथ साथ मैंने इसमें कुछ एंशिएंट, Medieval और मॉडर्न के भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे हैं और इस वीडियो में आपको टोटल 25 क्वेश्चंस देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि आप लोगों की एग्ज़ाम की प्रिपरेशन आप सभी को कैसी है और आप सभी को वीडियो के एंड में 25 आउट ऑफ कितना स्कोर हुआ आप सभी का मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो आप किस पे चाहते हैं और आप लोगों को सबसे ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स अगर आप लोगों ने इस वीडियो पे दिया तो चैनल पे आपको डेली वीडियो देखने को मिलेगी आपके एग्ज़ाम तक। आप सभी मॉक टेस्ट चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस चाहते हैं और अभी आपको रिवीजन के साथ साथ टेस्ट की भी ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत है। अगर आप चाहते हैं कि ये वीडियो कंटिन्यू आते रहे तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को लाइक और शेयर सबसे ज़्यादा करना है। तो एक बार इस टेस्ट को स्टार्ट करने से पहले जितने भी स्टूडेंट यहाँ पर जुड़ चुके हैं, एक बार जल्दी से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ भी आप शेयर कर सके इसको शेयर कर दो। और ये वीडियो सिर्फ delhi university के लिए ही नहीं, सी यू ई टी बेस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट ईयर जो भी स्टूडेंट प्रिपरेशन कर रहा है या और भी अदर एग्ज़ाम के भी लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए अपने आज की टेस्ट सीरीज़ को स्टार्ट करते हैं और आशा करती हूँ आप सभी टेस्ट सीरीज़ के लिए रेडी हैं और आप लोग ये भी इस टेस्ट सीरीज़ के थ्रू चेकआउट कर सकते हैं कि आप लोगों की प्रैक्टिस अब कितनी है और आप लोग इसके थ्रू ये चेकआउट कर सकते हैं कि आप अभी भी कौन से टॉपिक में वीक हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो स्टूडेंट ये रहा आप सभी के सामने आपका पहला क्वेश्चन जिसमें मैंने आप सभी से पूछा है इनमें से जो कौन सी ऐसी रचना है जो टैसिटस के द्वारा लिखी गई थी। Which of the following work were written by Tacitus. आपके ऑप्शंस हैं हिस्ट्रीज, सेकंड ऑप्शन है dialogues on orators, third option is life Agricola, fourth option is histories of Rome. तो आपके पास यह टैसिटस द्वारा लिखी गई कोई यहाँ पे फोर बुक्स यहाँ पे मेंशन है और नीचे आपको ऑप्शंस दे रखा है और आपको बताना है इसमें से कौन सा ऑप्शन सही है। ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड ऑप्शन सही है या फिर सेकंड और थर्ड ऑप्शन सही है, first second and fourth option सही है या फिर second third and fourth option सही है। अगर आप सभी ने टैसिटस की बुक्स जितनी भी है वो आप सभी को याद होंगी तो आप इस क्वेश्चन का जवाब ईजिली से कर पाएंगे। और इतना पंद्रह सेकंड आप सभी को क्वेश्चंस के नहीं मिल रहे हैं और अभी तक मैक्सिमम स्टूडेंट इसका रिस्पॉन्स कर दिया होगा।
तो आप सभी और आपको जल्दी जितना हो सके अपने क्वेश्चंस का आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है, ज़्यादा टाइम नहीं लेना है, क्योंकि आप सभी को पता है आपके पास हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे जिस जो कि आपको दो घंटे के अंदर अपने एग्ज़ाम को कवर अप करना है। ठीक है, तो दो घंटे के अंदर हंड्रेड क्वेश्चंस करना है, तो आप लोगों की स्पीड अच्छी खासी होना चाहिए। और आप सभी को पता है आप लोगों का एग्ज़ाम ऑनलाइन होगा। और साथ ही मैं बता दूं, बहुत से स्टूडेंट को ये डाउट होता है कि कौन सी लैंग्वेज में होगा, तो ये आपके इंग्लिश और हिंदी दोनों एग्ज़ाम में आपको, ये दोनों लैंग्वेज में आपको ये एग्ज़ाम देखने को मिलेगा। तो इसीलिए आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आइए चलिए बात करते हैं अपने इस क्वेश्चन की। तो टैकिटस के द्वारा जो बुक लिखी गई है वो बिल्कुल सही, जो हिस्ट्रीज़ है ये बुक आपकी टैकिटस के द्वारा लिखी गई है। तो आप लोग अपने सबसे पहले ये चेकआउट कर लो ऑप्शन में, आपको ऑप्शंस भी यहाँ पर देखने पड़ेंगे ताकि आप लोग जल्दी से आंसर कर सके, ज़्यादा टाइम ना लें। तो आप लोग देखो हिस्ट्रीज़ आपको पता है टैकिटस के द्वारा लिखी गई, तो जहाँ भी फर्स्ट ऑप्शन है उस ऑप्शंस को रखेंगे और बाकी हम लोग यहाँ पे कैंसिल कर देंगे। तो बी ऑप्शन में फर्स्ट है ही नहीं और आपके ऑप्शन डी में नहीं है। It means यहाँ पे जो राइट आंसर होगा या तो फर्स्ट होगा या तो थर्ड होगा। आगे बढ़ते हैं, डायलॉग ऑन ओरेटर्स, ऑब्वियस सी बात है ये भी आपका टैकिटस ने लिखा और ये दोनों ऑप्शंस ये है। अब बात आती है कि राइफ एरोकोला या फिर हिस्ट्रीज ऑफ रोम, इन दोनों में से कौन सी बुक आपके टैकिटस के द्वारा लिखी है। तो याद रखना लाइफ एरोकोला जो है ये बुक आपकी टैकिटस के द्वारा लिखी गई है। इट मीन्स इस क्वेश्चन का right answer option number A है, यानी हिस्ट्रीज, डायलॉग ऑफ ओरेटर्स और राइफ एरोकोला, ये तीनों की तीनों बुक आपकी किसकी, टैकिटस के द्वारा लिखी गई है। और ये सिंगल भी पूछा जा सकता है, इसलिए आपको ये तीनों बुक्स याद होनी चाहिए। वहीं मैं अगर बात करूँ आपकी हिस्ट्रीज ऑफ रोम, ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है, तो याद रखना ये बुक आपकी थियोडर मॉमसन के द्वारा लिखी गई है। ठीक है, थियोडर मॉमसन के द्वारा ये बुक लिखी गई है। तो अगर आपके एग्जाम में हिस्ट्री ऑफ रोम पूछ लिया जाए, रोम के इतिहास की जो ये बुक है, ये किताब किसने लिखी थी, तो राइट आंसर क्या होगा, थियोडर मॉमसन है। ये भी सिंगल आप सभी से पूछ लिया जा सकता है, इसलिए आपको ये याद रखना चाहिए। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन की बात करते हैं। तो यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन देख सकते हैं। The history of Rome is a multi volume history of ancient Rome written by Theodor Mommsen 1817 to 1903। इन्होंने थियोडर मॉमसन ने ये किताब लिखी थी और साथ ही साथ इसको ओरिजिनली पब्लिश किसके द्वारा किया गया था, आपके रीमर और हिजरेल लिम्पिंग के द्वारा 1854 टू 1856 के दौरान ये तीन खंडों के रूप में इसे प्रकाशित किया गया था। ये आप लोगों को याद रखना है। और ये काम रोमन गणराज्य से संबंधित था। किससे था? रोमन रिपब्लिक से। अगर आप लोगों ने रोमन एम्पायर को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ा होगा तो आपको पता है रोमन एम्पायर में सबसे पहले मोनार्की सिस्टम थी, बाद में मोनार्की को हटा करके इसको रिपब्लिक बनाया गया था और देन दोबारा से यहाँ पर मोनार्की को स्टार्ट किया गया था, जहाँ पर आपको क्या देखने को मिलती है, डिक्टेटरशिप, तानाशाही आपको देखने को मिलती है, जहाँ पर आपको अगस्तस जैसे रूलर्स देखने को मिलते हैं। तो अगर आपने रोमन एम्पायर को अच्छे तरीके से पढ़ा होगा तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से नॉलेज होंगी। चलिए नेक्स्ट है आपका सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो किस किस का स्टूडेंट का फर्स्ट क्वेश्चन करेक्ट हुआ है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। सेकंड क्वेश्चन आप सभी से मैंने पूछा है, आपकी यहाँ पे बुक है the local roots of Indian politics 1880 to 1920, published in 1968, was authored by which of the following historians। आपसे पूछा गया है यहाँ पर 1968 में एक बुक यहाँ पे पब्लिश हुई थी the local root of Indian politics. आपको बताना है ये किस इतिहासकार के द्वारा ये किताब लिखी गई थी। आपके ऑप्शंस हैं John Gallagher, Ronald Robinson, Anil Seal या सी ए बेली। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ the local root of Indian politics की जो ये बुक है ये कौन से इतिहासकार के द्वारा ये किताब लिखी गई थी। वेरी इंपॉर्टेंट है, इसी तरीके से आपके एग्जाम में आपको क्वेश्चंस देखने को मिलने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर देखो अगर यही क्वेश्चंस, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना और वीडियो इस क्वेश्चन को कराने के बाद जो भी चीज़ें मैं आपको बताती हूँ उसको भी आप सभी को बहुत ही ध्यान से समझना है। चलिए आप लोगों ने इस क्वेश्चन का आंसर अभी तक बता दिया है। तो अगर आप बात करेंगे the local root of Indian politics, ये बुक याद रखना, ये बुक आपकी सी ए बेली के द्वारा लिखी गई थी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन नंबर सेकंड का ऑप्शन डी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन जितने भी स्टूडेंट का ये गलत हो रहा है कोई बात नहीं, आप लोगों की ये प्रैक्टिस चल रही है, आप लोग पूरी, लेकिन आपको कोशिश करना है कि यहाँ पर आपको पूरे 25 के 25 क्वेश्चंस के आंसर देने ही देने हैं और फिर आपको ये देखना है कि आपका स्कोर कितना रहा। और यही क्वेश्चन अगर आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा तो यहाँ ये गलतियाँ यहाँ हो रही है लेकिन वहाँ नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड ये रहा आप सभी के सामने, जिसमें मैंने आप सभी से पूछा है which of the following is not associated with the Cambridge School of Historiography। आपसे मैंने यहाँ पे क्या पूछा है, इनमें से ऐसा कौन इतिहास लेखन के कैम्ब्रिज स्कूल से संबंधित नहीं है। Historiography में आपने अच्छे से पढ़ा है, तो यहाँ पर आपसे कैम्ब्रिज स्कूल ऑफ Historiography से कौन सा इतिहासकार इससे कनेक्ट नहीं है, ये चीज़ पूछी जा रही है। आपके ऑप्शंस हैं David Westbrook, Christopher Baker, Gordon Johnson या फिर डेविड हडीमैन। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए इनमें से वो कौन सा हिस्टोरियन है जो कैम्ब्रिज स्कूल से कनेक्ट नहीं है। जल्दी से बताइए। जितने भी स्टूडेंट चैनल पे नए आए हैं आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लो। अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आपको चैनल पे वीडियो हमेशा 9:30 पी एम पे ही देखने को मिलने वाली है, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस कर लो जितने भी हमारे चैनल पे नए आए हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। अभी तक आप लोगों ने इसका, मैं आप सभी को यहाँ पे टाइम देती हूँ ताकि आप लोग क्वेश्चंस के आंसर कर पाएँ। अभी तक आप लोगों ने कर दिया होगा और आपसे क्वेश्चन में याद रखना नॉट पूछा है। तो कैम्ब्रिज स्कूल ऑफ historiography जब अगर आप लोगों ने इसे पढ़ा होगा तो डेविड वेस्टब्रुक और आपके क्रिस्टोफर बेकर, गॉर्डन जॉनसन, ये तीनों की तीनों ही आपके कैम्ब्रिज स्कूल से कनेक्ट थे। लेकिन डेविड हैरिडमैन ये कनेक्ट किससे थे आपके, ये सबल्टन, ठीक है, ये इससे कनेक्ट थे। तो राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर थर्ड का, ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी स्टूडेंट ने डी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे और इसकी बात कर लेते हैं। सबल्टन पर्सपेक्टिव पे आप डेविड हैडीमैन को देखेंगे, ठीक है, और यहाँ पर आप बेसिकली इस मूवमेंट में क्या देखेंगे, Adivasis of western India to change the establishment way of life. यहाँ पर आप देखोगे जो सबल्टन, सबल्टन के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर आपके डेविड हैडी हार्डीमैन है, जिन्होंने अपने अध्ययन द कमिंग ऑफ किसमें, द कमिंग ऑफ देवी, याद रखना द कमिंग ऑफ देवी अगर पूछा जाए किसमें, तो इन्होंने इसका इस्तेमाल किया था और पश्चिम भारत के आदिवासियों के बीच अपनी स्थापित जीवन शैली को बदलने के लिए इन्होंने एक आंदोलन किया था, ठीक है। तो आप लोगों को क्या याद रखना है, तो आप लोगों को याद रखना है डेविड हैडीमैन जो है ये आपके सबल्टन पे है, ये इससे कनेक्टेड है ना कि कैम्ब्रिज स्कूल से। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आप सभी के सामने, क्वेश्चन नंबर फोर है। आपको यहाँ पे देख सकते हो delhi university में इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपने देखा भी है। तो जल्दी से कमेंट करके आप सभी को बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है। यहाँ पर आप सभी से एक तरफ ऑथर्स की लिस्ट दे रखी है और एक तरफ उनके वर्क दे रखे हैं और यहाँ पर आपके पास ऑप्शंस है। मैं आपको टाइम दे रही हूँ इस क्वेश्चंस को करने के लिए, तो जल्दी से अगर आपको इसमें से एक दो राइटर्स के बारे में भी पता होगा तो आप लोग इसको ईजिली से मैच कर सकते हो। तो इसी तरीके से आप देख सकते हो, क्योंकि आपको पता है delhi university में फिफ्टीन टू ट्वेंटी क्वेश्चन आपके इसी सेक्शन से आते हैं, तो चार क्वेश्चन देखो आपके इसी तरीके से पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो इसीलिए आपको historiography का सेक्शन बहुत स्ट्रांग होना चाहिए। चलिए देखते हैं।
पहले ऑथर है जुदीत एम ब्राउन, नेक्स्ट है आपका मुशीरुल हसन, थर्ड है आपके जो ऑथर है David A Low and fourth है आपके डी रॉथरवुड। ये चार ऑथर्स हैं और आपको बताना है the phase of Indian nationalism ये बुक किसके द्वारा लिखी गई थी? Britain and Indian nationalism the imprint of ambiguity. Third book जो है आपकी गांधी की prisoner of hope. Fourth book है आपकी India partition process strategy and mobilisation. तो सबसे पहले आपको यही देखना है कि कौन से ऑथर्स ने किस पे काम करा है, किसकी बुक है। अगर आपको इसमें से एक दो ऑथर्स के भी पता होंगे, बाकी नहीं भी पता होंगे, तो भी आप इस क्वेश्चंस को ईजिली से कर पाओगे। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए। अभी तक मैक्सिमम स्टूडेंट ने आशा करती हूँ कि इसका आंसर बता दिया होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करेंगे आपके जो फर्स्ट ऑथर है जुडिथ एम ब्राउन, आप सभी को पता है कि जुडिथ एम ब्राउन ने कौन सी बुक लिखी थी। इन्होंने बुक लिखी थी आपकी India partition process strategy and mobilisation, ठीक है। It means आपका जो जुडिथ एम ब्राउन जो है वो फर्स्ट है। तो सबसे पहले आप ये देख लो कि आपके ऑप्शन में लास्ट में फर्स्ट कहाँ दिया हुआ है, तो ये आप देख सकते हैं आपके ऑप्शन ए में तो नहीं है, it means ये आंसर नहीं होगा, और ये ऑप्शन डी में भी नहीं है। ये अब या तो आपका बी ऑप्शन करेक्ट होने वाला है या तो सी। तो चलिए मैं आपको एक बार और चांस देना चाहूँगी, तो आप जल्दी से बताओ कि इसमें से राइट आंसर कौन सा होने वाला है, ऑप्शन बी या फिर ऑप्शन सी। जल्दी से कमेंट करके बताइए, क्योंकि आपको मैंने थोड़ा सा मैंने सिंपल कर दिया, लेकिन याद रखना जुडिथ एम ब्राउन ने कौन सी बुक लिखी थी आपकी इंडिया पार्टीशन की। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुशीर अल हसन की मैं बात करूं तो आप सभी को पता है मुशीर अल हसन ने कौन सी बुक लिखी थी, आपकी बुक लिखी थी गांधी प्रिजनर ऑफ होप, ठीक है। आगे बढ़ेंगे डेविड ए लो की, तो डेविड ए लो ने लिखा था आपका the phase of Indian nationalism. और लास्ट अगर हम बात करेंगे डी रॉदरमुड, ये बुक लिखी थी इन्होंने Britain and national Indian nationalism the imprint of ambiguity. It means इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। तो जितने भी स्टूडेंट ने फोर्थ का राइट आंसर सी दिया है वो बिल्कुल सही है। आपका जो सीक्वेंस बन रहा है थ्री फोर टू वन, तो जितने भी स्टूडेंट ने ये बताया वो सही है। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों ने इसको नोट डाउन नहीं करा है तो आप लोगों ने जहाँ भी historiography का सेक्शन आप कर रहे हैं आप लोग इसको नोट डाउन कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक ही क्वेश्चन में आपको चार बुक्स एंड ऑथर्स बता दिए हैं, ये सिंगल भी आपसे पूछे जा सकते हैं, इसीलिए आपको इसको याद करना होगा। अपनी कोई भी ट्रिक बना सकते हैं कि आपको ये चीज़ें कैसे याद करनी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे अब अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में मैंने आपसे पूछा है अकॉर्डिंग टू टॉयनबी, आपके टॉयनबी के अनुसार इतिहासकारों के संपूर्ण इतिहास की इकाई क्या होनी चाहिए? अकॉर्डिंग टू टॉयनबी जो है what should be the unit of the entire history of the historians. आपके ऑप्शंस हैं नेशन या फिर राष्ट्र है, कॉन्टिनेंट्स यानी महाद्वीप, कल्चर यानी संस्कृति, सिविलाइजेशन यानी कि सभ्यता। बहुत ही इजी और सिंपल क्वेश्चन है, historiography के ऊपर है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इवन ये यूजीसी नेट में भी पूछा जाता है, तो ये तो किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। आप लोग जानते हो अकॉर्डिंग टू टॉयनबी है, ये भी याद रखना है एग्जाम में अपोजिट करके भी आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये बात किसने बोली थी, तो याद रखना अकॉर्डिंग टू टॉयनबी आपको पूरा पता है कि यह पूरी की पूरी जो आपकी एंटायर हिस्ट्री है इसकी इकाई क्या आपकी सिविलाइजेशन यानी कि सभ्यताओं के ऊपर। इसीलिए फिफ्थ क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। चलिए आगे बढ़ेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन की बात कर लेते हैं। द स्टडी ऑफ हिस्ट्री आपकी टॉयनबी ने सबसे पहले उस इकाई की पहचान करता है जो इतिहासकार के अध्ययन का उद्देश्य होना चाहिए। इसीलिए उसने इस व्यक्तिगत राष्ट्र को नहीं बल्कि एक संपूर्ण सभ्यता है, याद रखना उसने नेशन नहीं बोला, उसने क्या बोला था, एंटायर सिविलाइजेशन। टॉयनबी ने पांच जीवित सभ्यताओं की पहचान करता है, उसने पांच सिविलाइजेशन, फाइव सिविलाइजेशंस के बारे में बताया है। एक है आपकी वेस्टर्न क्रिश्चियन यानी पश्चिमी ईसाई, ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन यानी कि रूढ़िवादी ईसाई, इस्लामिक यानी कि इस्लामी, हिंदू यानी कि हिंदू, फार ईस्टर्न यानी सुदूर पूर्वी। तो टॉयनबी ने याद रखना कितने सिविलाइजेशन को आइडेंटिफाई किया है, फाइव, और ये फाइव के फाइव आपको नाम भी याद होने चाहिए। ये क्वेश्चन भी आपके यूजीसी नेट के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में मैंने आप सभी से पूछा है, आपको बताना है इनमें से इतिहास से संबंधित कौन से कानून है। Among the following are law related to history, epigraphy, sigillography, palaeography या फिर पैलियोग्राफी। पुरालेख, सिग्लोग्राफी, भाषाशास्त्र या फिर प्राचीन शिलालेखों का अध्ययन। ये किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। आपको बताना है हमारी जो हिस्ट्री है वो कौन से लॉ से रिलेटेड है, कौन से कानून से रिलेटेड है। आपके पास यहाँ नीचे ऑप्शंस दे रखे हैं और साथ ही साथ आप मुझे कमेंट करके भी ये बताएंगे कि एपिग्राफी का क्या मतलब होता है, सिग्लोग्राफी का क्या मतलब होता है, पीलियोलॉजी का मतलब क्या होता है और पैलियोग्राफी का मतलब क्या होता है। ये सब कुछ आप मुझे कमेंट करके बताएंगे जितने भी स्टूडेंट को इस चीज़ के बारे में पता है। तो चलिए बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। अभी तक आप सभी ने इस क्वेश्चन का आंसर बता दिया होगा, तो यस आप सभी करेक्ट हैं। आप सभी को पता है कि हमारे हिस्ट्री जो है वो आपकी एपिग्राफी से भी है, सिग्लोग्राफी से भी है, फिलियोलॉजी से भी है और पैलियोग्राफी से भी है। ठीक है, इसी वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number four, A B C D, ये सभी के सभी करेक्ट है। अब बात करते हैं, ये तो ऑब्वियस सी बात है कि आप में से किसी का भी गलत नहीं होगा कि आप सभी हिस्ट्री के स्टूडेंट हैं, तो ऑब्वियस सी बात है कि आपने इसको अच्छे से पढ़ा होगा। चलिए बात करते हैं कि पैलियोग्राफी का मतलब क्या होता है। पैलियोग्राफी आपका एक systematic study of old hand writing की, ठीक है। इस पे आप क्या करते हो, अपने ओल्ड हैंड राइटिंग का यहाँ पर आप उसको सिस्टमेटिक वे से उसको स्टडी करते हो, आप उसके अल्फ़ाबेट को समझते हो, ठीक है, उसे कहते हैं पैलियोग्राफी। का मतलब ही आपको पता है रिटर्न होता है, राइटिंग होती है, ये भी बात आपको अच्छे से पता है। और पैलियो मतलब भी आपको पता है ओल्ड, पैलियोथिक पीरियड आप लोग पूरा पाषाण काल पढ़ के आ चुके हैं, तो ये आपको पता है ओल्ड हैंड राइटिंग जो सिस्टमेटिक वे में उसको स्टडी किया जाता है उसे पैलियोग्राफी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट है आपका सिग्लोग्राफी। तो सिग्लोग्राफी आप देख सकते हैं, ये वर्ड आपका सिगिल मतलब सील से है और सिग्नेचर से है, और इट ऑल्सो मीन मार्क। आप सभी जानते हैं हस्ताक्षर, जो भी आपको साइन मिले, जो भी आपको सील्स मिले, तो इतिहास में ये उन मोहरों के लिए अध्ययन को दर्शाता है जो उसे राजनयिक विभाग के रूप में देखा जा सकता है। तो आप लोग इसमें सील्स की स्टडी करते हो, इसलिए इसको सिग्लोग्राफी कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट एपिग्राफी आप सभी को पता है। एपिग्राफी क्या होता है, जिसमें आप कॉइन्स की, सिक्कों की आप लोग, ठीक है, इसके यहाँ पर रीड करते हैं, ये आपको बहुत अच्छी तरीके से पता है। इंस्क्रिप्शंस आप पढ़ते हो, कॉपर प्लेट्स आपने अच्छे तरीके से पढ़ा है, इंस्क्रिप्शंस, शिलालेख, इन सभी को क्या कहते हैं, ये सब आपके एपिग्राफी में आते हैं। फोर्थ को देखेंगे, फोर्थ वन है आपका पिलियोलॉजी। तो यहाँ पर आप क्या करते हो, आप जो हो स्टडी करते हो भाषाओं को, चाहे वो आपका पास्ट में हो चाहे वो आपका प्रेजेंट कंडीशन में हो। तो पिलियोलॉजी आपका भाषा शास्त्र है। यहाँ पर आप अपने पास्ट को यानी अपने अतीत को और वर्तमान दोनों स्थिति में भाषाओं के अध्ययन के इतिहास को बहुत सारे यहाँ पे एडवांटेजेस यहाँ पर क्या प्रोवाइड किया गया है, ठीक है, आपको देखने को मिलता है। क्लियर हो गया ये चीज़। तो आशा करती है कुछ नई चीज़ आप लोगों को पता होंगी या आपको पता चली होंगी। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन पे मैंने आप सभी से पूछा है, इनमें से कौन सा कार्य ए एस एल्टिकर के द्वारा किया गया है। Which of the following work were authorised by A S Altekar. आपके ऑप्शन है state and government of ancient India, early history of the Deccan, coinage of the Gupta empire, the Rashtrakuta and their times. आपको बताना है ए एस अल्टिकर ने प्राचीन भारत का राज्य और सरकार, इनमें से इस पे काम किया है, या फिर दक्कन का प्रारंभिक इतिहास, गुप्त साम्राज्य के सिक्के एंड राष्ट्रकूट और उनका समय। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ। यहाँ पे ऑप्शंस मैंने यहाँ पर आप सभी को दे रखा है।
और आपको बताना है एस ए एस ऑल्टिकर जो है ये किसके थ्रू, इन्होंने किस पे काम करा है। यहाँ पे तीन ऑप्शन है, इट मीन्स ये चारों के चारों ऑप्शन तो सही नहीं है, इसमें से एक कोई गलत है। वो आप लोग मुझे जल्दी से कमेंट करके बताने वाले हैं कि इसमें से एक जो गलत है वो कौन सा गलत है। तो चलिए अगर हम बात करते हैं कि आपका ए एस एल्टिकर ने किस पे काम करा था, तो याद रखना state and government of ancient India, ये आपके ए एस ऑल्टर के द्वारा इन्होंने ये बुक लिखी, इस पे काम किया, ये बिल्कुल करेक्ट है। यही मैं आपकी सेकंड ऑप्शन की बात करूँ, early history of the Deccan, तो याद है आप सभी को ये बुक आपके ए एस अल्टेकर के द्वारा नहीं, ये बुक आपके गुलाम याजदानी के द्वारा लिखी गई है, ठीक है। तो इसीलिए आपका सेकंड ऑप्शन गलत होता है। तो इट मीन्स आपके फर्स्ट ऑप्शन में भी सेकंड है, सेकंड ऑप्शन में भी सेकंड है और फोर्थ ऑप्शन में भी सेकंड है। इसका मतलब अब इस क्वेश्चन का right answer option number C है, मतलब coinage of the Gupta empire and the Rashtrakuta and their times और आपका state and government of ancient India, ये तीनों बुक आपकी ए एस अल्टिकर के द्वारा लिखी गई है। लेकिन early history of the Deccan ये आपके गुलाम याजदनी के द्वारा लिखी गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं और मिलेंगे भी, तो लेकिन आपको पूरी कोशिश करनी है कि आपको ये नाम याद हो। और सिंगल आपसे early history of the Deccan भी पूछा जा सकता है कि इसके ऑथर कौन है, तो याद रखना गुलाम याजदनी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का right answer option number C है। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर सी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे। तो ये सारी बुक्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ए एस ऑल्टेकर की और भी बुक्स हैं, आपको याद होनी चाहिए। ये बुक है आपकी एजुकेशन इन एंशिएंट इंडिया, ये बुक आपकी ए एस ऑल्टिकर के द्वारा लिखी गई है। State and government in ancient India, ये बुक आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की नज़र आएगी। द वतक गुप्ता एज भी आपकी ए एस ऑल्टिकर के द्वारा लिखी गई है। और the journal of the numismatic society of India, ये बुक भी आपकी ए एस ऑल्टिकर के द्वारा लिखी गई है। The position of women in Hindu civilization भी, ये बुक भी आपकी ए एस ऑल्टिकर के द्वारा लिखी गई है। तो ये कुछ एक्स्ट्रा बुक्स भी मैंने आपको इनसे रिलेटेड बता दी है। तो आप लोगों जहाँ भी ये नोट डाउन करते हैं उस पर आप लोग ये हेडिंग डाल सकते हैं कि इन्होंने कौन कौन सी बुक्स लिखी है। ये सारे नाम अगर आपको पता होंगे तो ही आप उनमें से ऐसे ऑप्शन जो इन्होंने बुक नहीं लिखी है ये आप तभी सेलेक्ट कर पाओगे जब आपको ये सारी बुक्स याद होंगी। एक बार मैं आप सभी के लिए ये सारी बुक्स रिपीट कर देती हूँ क्योंकि मे बी आपको ये दिखाई नहीं दे रहा होगा। ये बुक है एजुकेशन इन एंशिएंट इंडिया, ठीक है। सेकेंड बुक है आपकी state and government in ancient India. Third book जो इन्होंने लिखी है द वतक गुप्ता एज। फोर्थ है आपकी journal of the numismatic society in India.
And the last one is the position of women in Hindu civilization. तो ये सारी बुक किसके द्वारा लिखी गई है? आपकी ए एस एलिटिकर के द्वारा। चलिए आगे बढ़ेंगे, आप चाहो तो उसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, बाद में लिख लेना। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में आपसे पूछा गया है the Buddha has been eulogized as an ocean of wisdom and compassion in. अब ये मैं Ancient history से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस लेकर के आई हूँ, historiography के कुछ सेवन्थ क्वेश्चन मैंने पूछे, अभी आगे भी आएंगे, बट अभी मैंने आपसे बुद्धिज़्म से रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा है। देखते हैं कितने स्टूडेंट इसको करेक्ट कर पाते हैं। आपको बताना है बुद्ध को ज्ञान और करुणा के सागर के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था किसमें? बुद्ध चरित्र में, जातक टेल में, या फिर अमर कोश में, या फिर द लाइट ऑफ एशिया में। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ किसमें बुद्ध को ज्ञान और करुणा के सागर के रूप में प्रतिष्ठित किया गया था। जितने भी स्टूडेंट चैनल पे नए हैं, Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी को मिल जाएगा। दो Telegram Channel है, एक आपकी कोई भी डाउट या क्वेरी है तो आप उस Telegram Channel को ज्वाइन कर लीजिएगा, और अगर आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर या फिर यहाँ पे क्विज भी होते हैं उन सब के लिए दूसरा Telegram Channel को ज्वाइन कर लो। इवनली आपको दोनों Telegram Channel को ज्वाइन करना है ताकि आपको टाइम टू टाइम सारी अपडेट मिलती रहे, आपको कोई भी डाउट हो क्वेरी हो वो सॉल्व हो जाए। वहाँ पे क्विज़ भी कराए जाते हैं, वहाँ पे आपको बहुत सारी हिस्ट्री की बुक्स से रिलेटेड बुक पीडीएफ भी मिल जाएंगी। तो उसके लिए हमारे Telegram Channel को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा जिन्होंने अभी तक नहीं करा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर जो भी लिंक जिसका ओपन नहीं होता तो आप history edupoint सर्च कर सकते हैं, जो कि हमारे चैनल का नाम है history edupoint. आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर इस पर आपको ये डाउट और क्वेरी वाला है, लेकिन जो ऑफिशियल हमारा Telegram Channel है ये हिस्ट्री इसी आपके Telegram Channel के पेज पर आप जब ओपन करोगे इसी में आपको उसका मेन दूसरा चैनल भी मिल जाएगा। चलिए बात करते हैं अपने क्वेश्चन की। तो क्वेश्चन में पूछा था बुद्ध को ज्ञान और करुणा के सागर के रूप में किसे प्रतिष्ठित किया गया था। तो याद रखना इसका राइट आंसर क्या आएगा, अमरकोश। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी। ये मैक्सिमम स्टूडेंट का करेक्ट भी होगा क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में इवनली पूछा जा चुका है। तो राइट आंसर याद रखना क्या है आपका, अमरकोश। और आपको पता है ये भी आपकी किसमें, संस्कृत भाषा में ये किताब लिखी गई थी। ठीक है, जल्दी से कमेंट करके बताइएगा कि ये बुक किसके द्वारा लिखी गई थी। आपके इस एट्थ क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे, इसकी एक्सप्लेनेशन की बात कर लेते तो आप लोग देख सकते हो अमरकोश में बुद्ध को ज्ञान और करुणा के सागर के रूप में स्तुति की गई है इसकी। और अमरकोश प्राचीन भारतीय विद्वान अमर सिंह के द्वारा, किसके द्वारा, अमर सिंह के द्वारा ये बुक संस्कृत में लिखी गई है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये बुक, याद रखना, सिंगल भी पूछा जा सकता है। अमर कोश आपकी अमर सिंह के द्वारा लिखी गई है, जो कि संस्कृत भाषा में लिखी गई है, जिसमें बुद्ध को ओशन ऑफ विजडम और कंपैशन कहा गया है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन भी आपका बुद्धिज़्म के टॉपिक से रिलेटेड मैंने रखा है, जिसमें मैंने आप सभी से पूछा है भारतीय और चीनी चित्रकारों द्वारा पहली बार बुद्ध चित्रकला के लिए तेल चित्रकला का इस्तेमाल पश्चिमी डैश में कभी-कभी पाँचवीं और दसवीं शताब्दी के बीच में किया गया है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, जिसमें मैंने आपसे क्या पूछा है, ऑयल, जो ऑयल पेंटिंग होती है वह was first used for Buddhist painting by Indian and Chinese painter in western dash sometimes between the fifth and tenth century. आपके ऑप्शन है इराक, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया। आपको यहाँ पे बताना है भारत और जो चीन के इतिहासकार हैं इनमें से सबसे पहले किसने जो बौद्ध की चित्रकला में बनाने के लिए उन्होंने ऑयल पेंटिंग का यूज़ करा था, वो कहाँ पर हुआ था, किस जगह पर, कौन से पेंटर ने यूज़ करा था, ये चीज़ आपसे यहाँ पूछी जा रही है। जल्दी से कमेंट करके बताओ, इराक में किया था, अफगानिस्तान में किया था, पाकिस्तान में किया था या फिर हमारे इंडिया यानी कि भारत में किया था। आप लोगों ने ये ऑलरेडी अच्छे से पढ़ा हुआ होगा और ये आपने बहुत जगह क्वेश्चंस देखा भी होगा, या फिर अगर ये आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो याद रखना जो ऑयल पेंटिंग को फर्स्ट टाइम बुद्धिस्ट पेंटिंग में यूज़ किया था आपके चाहे इंडियन या फिर आपके चाइनीज़ पेंटर है, वो आपके वेस्टर्न अफगानिस्तान में। ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। तो ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, करेक्ट होगा। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर बी बताया नाइन्थ का, वो करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप इसकी एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। Oil paint was first use for Buddhist painting by Indian and Chinese painter in western Afghanistan Bamiyan valley using oil from walnut and poppy seed. तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इन्होंने बौद्ध चित्र के लिए तेल पेंट की पहली बार इन्होंने उपयोग किया था, जिसमें इन्होंने आपके अखरोट और खसखस के तेल का उपयोग किया था। ठीक है, तो किसका, अखरोट का और खसखस के तेल यानी कि वॉलनट एंड पॉम्पी सीड्स का यूज़ किया था। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन में मैंने आप सभी से पूछा है, क्वेश्चन नंबर टेन में मैंने आप सभी से पूछा है उपदेशात्मक मुद्रा या हाव भाव का नाम क्या है जिसमें बुद्ध को गंधार मूर्तियों में अपना पहला उपदेश देते हुए दर्शाया गया है। What is the name of the preaching mudra और gesture in which the Buddha is depicted delivering his first sermon in the Gandhara scripture. आपके ऑप्शन है अभय, ध्यान, धर्म चक्र या फिर भूमि स्पर्श। आपको बताना है वो जो प्रीचिंग मुद्रा और जो गेस्चर है उसका नाम क्या है, अभय, ध्यान, धर्म चक्र या फिर भूमि स्पर्श। तो आप सभी को पता है जो ये उपदेश देते हुए इसको क्या बोला जाता है, धर्म चक्र का साइन दिया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी। तो आगे बढ़ने से पहले एक बार आप जल्दी से कमेंट करके बताओ आउट ऑफ टेन आप सभी ने अभी तक कितना स्कोर किया है। जल्दी से जल्दी आप सभी मुझे कमेंट करके बताइए कि आउट ऑफ टेन आप लोगों का स्कोर कैसा रहा और यहाँ तक आप लोगों के कितना कुछ आपको यहाँ पर नया आपने सीखा वो भी साथ में मुझे बताना। और नेक्स्ट वीडियो आप किस पे चाहते हो, सबसे ज़्यादा कौन से टॉपिक पे क्वेश्चन चाहते हो, उस टॉपिक का नाम आप लोग मुझे कमेंट पे ज़रूर बताएंगे। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। यहाँ पर आप इसकी एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। धर्मचक्र मुद्रा बुद्ध की मूर्तियों के इस्तेमाल किए जाने वाले ऐसे ही दिलचस्प और अनोखे हाथ के इशारों में से एक है, जिसका अर्थ है बौद्ध धर्म में धर्म का पहिया। ठीक है, तो धर्मचक्र मुद्रा को धर्मचक्र की शिक्षा के संकेत के रूप में भी जाना जाता है। ये इशारा बुद्ध के जीवन में सबसे महत्वपूर्ण क्षण में से एक को दर्शाता है, क्योंकि उन्होंने ज्ञान प्राप्त करने के बाद सारनाथ में अपने पहले उपदेश में धर्मचक्र मुद्रा का प्रदर्शन किया था। ये बात आप सभी जानते हैं। और सबसे पहला उपदेश, पहला सरमन याद रखना कहाँ दिया था, सारनाथ में दिया था। ये चीज़ आपको ऑलरेडी पता ही है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर इलेवन में यहाँ पर आपको रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट, आपको यहाँ पर इस स्टेटमेंट को पढ़ना है और करेक्ट आंसर बताना है। स्टेटमेंट है, समाजशास्त्रियों ने समझाया कि किस प्रकार जातियाँ अपने व्यवसाय के साथ साथ संस्कृतकरण के रूप में तीन स्थितियाँ भी बदलती हैं। Sociologist have explained how caste also change three status along with their professions under the form of culturization. आपको यहाँ जो पूछा है, जो ये आपका प्रिंसिपल है कल्चराइजेशन का, ये किसे प्रतिपादन कर रहा है? आपके ऑप्शन है Karl Marx, M N Srinivas, Srinivas, Romila Thapar या मैं फिर मैक्स वेबर। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। ये स्टेटमेंट आप देख रहे हो, जिस स्टेटमेंट में संस्कृतिकरण के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया गया है ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। Romila Thapar, Karl Marx, M N Srinivas या फिर मैक्स वेबर, इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा ये चीज़ आपसे यहाँ पर पूछी जा रही है। तो अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन आए तो याद रखना जो आपका प्रिंसिपल है कल्चराइजेशन का, संस्कृतिकरण के सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया है, इसका राइट आंसर है आपका एम एन श्रीनिवास। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में मैंने आप सभी से पूछा है, ये बुक आप सभी देख सकते हैं, पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर। आपको बताना है ये बुक किसने लिखी है। आपके ऑप्शन है ए आर देसाई ने, रॉबर्ट रेडफील्ड ने, एमएड ने या फिर आर एच लुई ने। तो जल्दी से कमेंट करके बताओ, पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर अगर आपके एग्जाम में पूछ ले जाए तो याद रखना पीजेंट सोसाइटी एंड कल्चर की ये बुक आपकी रॉबर्ट रेडफील्ड ने लिखी थी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन के लिए मैं आप सभी को टाइम दे रही हूँ। यहाँ पर आपके पास देख सकते हो, एक तरफ आपको काम दे रखा है आपके जो ऑथर्स की बुक है और दूसरी तरफ आपके ऑथर्स के नेम है और आपको बताना है कौन सी बुक किसके थ्रू लिखी गई है और साथ ही साथ ये रहे आपके सारे ऑप्शन। तो फर्स्ट ऑथर आप देख सकते हैं एडवर्ड ग्रॉस है, सेकंड ऑथर है पीटर ब्लाउ, थर्ड ऑप्शन है Theodore Caplow and fourth option is Robert Dubin. तो यहाँ पर आपके पास ये फोर ऑथर्स हैं और आपके पास द वर्ल्ड ऑफ वर्क किसके थ्रू लिखी गई है, the sociology of work, bureaucracy in modern society and work and society. ये फोर बुक्स है और ऑथर से आपको बताना है कौन सी बुक्स किसके थ्रू लिखी गई है और आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस भी दिया हुआ है। तो जल्दी से कमेंट करके बताइए कि कौन सा राइट आंसर होगा। चलिए बाकी मैं आप सभी को बताती रहती हूँ, लेकिन आपको मेरे बताने से पहले कमेंट में बताना है कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर क्या है। मैं आशा करती हूँ कि आप सभी जितने भी वीडियोस को अभी देख रहे हैं, चाहे आप लाइव देख रहे हैं या फिर आप बाद में ऑफलाइन देखने वाले हैं, आप सभी कमेंट में पूरे ट्वेंटी फाइव के ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस के आंसर मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे और वीडियो के एंड में ये बताएंगे कि आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव आप सभी का स्कोर कितना रहा। चलिए बात करते हैं इस क्वेश्चन की। तो याद रखना एडवर्ड ग्रॉस ने कौन सी बुक लिखी थी, वर्क एंड सोसाइटी, ठीक है। नेक्स्ट आपका पीटर ब्लो, तो पीटर ब्लो ने आपकी ब्यूरोक्रेसी एंड मॉडर्न सोसाइटी की बुक इन्होंने लिखी है। थियोडर कैपलो पूछा जाए तो याद रखना थियोडर कैपेलो आपकी सोशियोलॉजी ऑफ वर्क इन्होंने लिखी है और रॉबर्ट ड्यूबिन आपकी द वर्ल्ड ऑफ वर्क इन्होंने लिखी है। इट मीन्स इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए है। तो जितने भी स्टूडेंट ने क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ए बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में मैंने आप सभी से पूछा है भारत के परिस्थितिकी नारीवादी का निवास सॉरी विकास किसके परिणाम स्वरूप हुआ था। Eco feminism grew in India as the result of, आपके ऑप्शन है participation in Chipko movement, women participation in Dandi march, women participation in freedom struggle and women participation in Lokpal movement. Question आप सभी को समझ में आ रहा होगा। इको फेमिनिज्म जो है हमारे भारत में ये कब बढ़ा, कब इसका ग्रो हुआ, आपसे पूछा गया है जब वुमेन्स ने आपके चिपको मूवमेंट में पार्टिसिपेट किया था, या फिर डांडी मार्च में, या फिर आपके फ्रीडम स्ट्रगल में, या फिर लोकपाल मूवमेंट में। तो इको फेमिनिज्म पहले तो आप सभी मुझे कमेंट करके बताएंगे कि इको फेमिनिज्म का मतलब क्या होता है, ठीक है। इसका आंसर मैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर चेक करूँगी कि इको फेमिनिज्म का क्या मतलब होता है। लेकिन अगर हम बात करें आपकी इको फेमिनिज्म का जो विकास है भारत में कब हुआ था, इसका परिणाम स्वरूप क्या हुआ था, आपके चिपको आंदोलन में भागीदारी, ठीक है। इसीलिए थर्ड फोर्टीन क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका option number A, participation in Chipko movement. तो फोर्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर ए बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। इस तरीके के भी क्वेश्चन delhi university में आपको देखने को मिलते हैं और आपको लगता है कि ये क्या क्वेश्चन पूछा है, कहाँ से पूछा है, लेकिन आपके एग्जाम में इस तरीके से पूछे जाते ही हैं। चाहे जितने भी student already previous year question checkout कर सकते हैं तो आप लोग मुझे बता सकते हैं। फिर से मैंने मैच दी फॉलोइंग रखा है, एक तरफ आपको बताना है, एक तरफ आपका इम्पीरियलिज्म साम्राज्यवादी का कॉन्सेप्ट है और एक तरफ उनके प्रमोटर है। तो कौन से प्रमोट ने किसने इम्पीरियलिज्म को सपोर्ट करा था वो आपको बताना है। Blondie's burden, feudalism, a stage of capitalism on the capitalist system, Schumpeter, Marx, Kipling, Hobson deviation, world history से रिलेटेड है। इस तरीके का क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलने वाला है, सिर्फ हमारे चैनल पे मिलेगा। एक से एक बुक्स एंड ऑथर historiography की चीज़ें मैंने आपको चैनल पे कराई भी है, तो जल्दी से कमेंट करके बताओ। ऑप्शंस ये रहे आप सभी के सामने। और अगर मैं बता दूं जितने भी स्टूडेंट हमारे चैनल पे नए आए हैं, आप लोग playlist में जा कर के चेकआउट कर सकते हैं। मैंने आपको historiography और साथ साथ आपको बुक्स एंड ऑथर के बहुत सारे लेक्चर्स मैं ऑलरेडी ले चुकी हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, नहीं तो playlist में जा कर के चेकआउट करो। ये एक सिंगल एक वीडियो मैंने इस पर बनाई हुई है, playlist historiography की एक अलग बनाई है, बुक्स एंड ऑथर्स की एक आपको 2021 और एक 2022, तो ये दोनों ही playlist आपको चेकआउट करनी है। अगर आपने ये सारी वीडियोस, ये सारे लेक्चर्स कर लिए तो 50 टू 20 क्वेश्चंस में आप लोग आराम से कर लेंगे। इनमें से अगर आउट मतलब 20 क्वेश्चंस आए तो आप 15 ईजिली से कर पाओगे, कोई भी प्रॉब्लम आपको आने नहीं वाली है। और साथ साथ जो अभी मैं आपको करा रही हूँ और अभी रिसेंटली में मैंने भी नए कुछ और भी इम्पोर्टेंट कराए जिस तरीके से आपके एग्ज़ाम में आते हैं, वो लेक्चर्स नहीं देखे उसको ज़रूर देखिएगा, बहुत हेल्पफुल होने वाली है। और जब आपके एग्ज़ाम में आप लोग दे कर आए तो मुझे कमेंट करके इसी वीडियो के नीचे ज़रूर बताइएगा कि historiography या फिर बुक्स एंड ऑथर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आए हैं आप लोगों के एग्ज़ाम में, क्या हमारे चैनल से आपको हेल्प मिली थी या नहीं, ताकि फ्यूचर में जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल पर जुड़े तो उनको ये सारी डाउट्स क्लियर हो जाए। चलिए अपने बढ़ते हैं अपने आंसर की तरफ। क्वेश्चन में याद रखना स्क्यूमोमीटर की मैं बात करूँ तो इसके राइट आंसर क्या है आपको पता है, इन्होंने किस पे काम किया था? आपके फ्यूडलिज्म पे। किस पे काम करा था इन्होंने? आपके फ्यूडलिज्म पे किया था। तो इसका मतलब हम एक मिनट हम दोबारा से करते हैं, दोबारा करते हैं, वो मैं थोड़ा सा आपको उल्टा कर रहे थे, हम यहाँ से करते हैं। देखेंगे आप ब्लॉन्डेस बर्डन की बात करेंगे तो ब्लॉन्डेस बर्डन ने जो इस पे जिसने काम करा था, ये आपका इम्पीरियलिज्म यानी साम्राज्यवादी का कॉन्सेप्ट है। अगर हम बात करेंगे इस पे किसने काम किया था? मार्क्स ने, ठीक है। इस पे किसने काम किया था? आपके मार्क्स ने। आगे बढ़ेंगे आपके फ्यूडलिज्म का, तो फ्यूडलिज्म पे किसने काम किया था ये आप सभी को पता है, आप किपलिंग ने, ठीक है। आगे है आपका स्टेज ऑफ कैपिटलिज्म, तो स्टेज ऑफ कैपिटलिज्म पे जो काम किया था वो कौन है? आपका स्कम्पीटर। और लास्ट है आपका ऑन द कैपिटलिस्ट सिस्टम आपका हॉब्सन डेविएशन नहीं किया था। It means three one two four इसका राइट है, तो ये आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है। तो फिफ्टीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में मैंने आपसे पूछा है कामरूप भारत के किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Kamrup is an ancient name of which region of India? आपके ऑप्शन है बिहार, राजस्थान, कर्नाटक या फिर असम। आपको बताना है कामरूप जो है वो भारत के किस क्षेत्र का प्राचीन नाम है, एंशिएंट नेम है ये कामरूप, पहले उसका नाम था, लेकिन वो बदल कर या तो बिहार हो चुका है, या तो राजस्थान, या तो कर्नाटक, या फिर असम। आपको ये चीज़ जल्दी से कमेंट करके बताने की सिक्सटीन का राइट आंसर क्या होगा। तो याद रखना अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए तो कामरूप जो पुराना नाम किसका था? आपके असम का, ठीक है। तो सिक्सटीन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। तो जितने भी स्टूडेंट ने डी बताया वो बिल्कुल सही है। यहाँ पर आप नेक्स्ट स्लाइड पे एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। प्राचीन असम को प्रारंभिक समय में प्रागज्योतिष और बाद में कामरूप के रूप में जाना जाता है, ठीक है। ये पौराणिक के दौरान कामरूप के रूप में जाना जाएगा। इसकी किंवदंती के आधार पर कि कामदेव प्रेम के देवता, भारतीय कामदेव जो शिव की उग्र दृष्टि से नष्ट हो गए थे, वहाँ जीवन में लौट आए। कामरूप के राज्य का पहला ऐतिहासिक संदर्भ समुद्रगुप्ता के इलाहाबाद स्तंभ शिलालेख में मिलता है। वेरी इंपॉर्टेंट, अगर याद रखना ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो इसका कि Kamrup is made in the Allahabad pillar inscription जो कि समुद्रगुप्त के समय का था। इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं, ये यहाँ से भी कोई भी क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकता है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की तरफ।
क्वेश्चन नंबर 17 में मैंने आपसे पूछा है, आपको मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट से रिलेटेड दो स्टेटमेंट बताए हैं और आपको बताना है मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट से रिलेटेड जो यहाँ पे स्टेटमेंट है वो कौन सा सही है और कौन सा नहीं। पहला स्टेटमेंट देखते हैं, मथुरा के कारीगरों ने शुरू में यक्ष और यक्षी के मौर्य मूर्तिकला रूपों को जारी रखा जब तक कि बुद्ध की एक ये मानवीय छवि दिखाई नहीं दी, जो कला के अन्य स्कूलों के स्वतंत्र थी, लेकिन बाद में गंधार स्कूल से प्रभावित थी। दूसरा स्टेटमेंट है, मध्य उत्तर भारत में मथुरा में बुद्ध के प्रतिनिधि आमतौर पर गंधार की तुलना में थोड़े बाद के हैं। Artist from Mathura initially continued the Mauryan scriptural form of the Yaksha and Yakshi until a human image of Buddha appeared, which was independent of other school of art but later influenced by the Gandhar school. Second statement है, the representation of Buddha in Mathura in central northern India are generally dated slightly later than those of Gandhara. तो यहाँ पर पहला स्टेटमेंट सही है, दूसरा स्टेटमेंट सही है, दोनों ही सही है या फिर दोनों ही गलत है, ये आपको बताना है। तो याद रखना मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट से रिलेटेड जो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे दिए हैं वो दोनों ही दोनों आपके करेक्ट है, इसलिए 17 का right answer option number C होगा। तो इसको अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो अभी आप क्लास के बाद मथुरा स्कूल ऑफ आर्ट के बारे में जाकर पढ़ेंगे और फिर चेकआउट करेंगे कि दोनों स्टेटमेंट क्या है। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 18 में मैंने आप सभी से पूछा है, इनमें से कौन सा कला विद्यालय कमल और पूर्ण कुंभ रूपांकनों की शुभता और प्रचुरता को व्यक्त करता है? Which of the following school of art expressing auspiciousness and abundance of the lotus and the Purnakumbh motif? आपके ऑप्शन है Mathura school of art, Gandhara school of art, Amravati school of art या Greco Roman school of art. ठीक है, इनमें से कौन सा कला जो है आपके विद्यालय कमल और पूर्ण कुंभ रूपांकनों की शुभता और प्रचुरता को व्यक्त करता है? अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो राइट आंसर होगा अमरावती स्कूल ऑफ आर्ट। ठीक है, अमरावती स्कूल ऑफ आर्ट इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। इट मीन्स क्वेश्चन नंबर 18 का right answer option number C है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 19 में मैंने आप सभी से पूछा है, Who was the founder of the Servants of Indian Society? Servants of Indian Society के संस्थापक कौन है, ये चीज़ आपसे पूछी गई है। जी की गोखले यानी गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा, एम जी रानाडे, बाल गंगाधर तिलक या विपिन चंद्रपाल। ये आप सभी को पता है, ये आप में से किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। तो आप सभी को पता है तो सर्वेंट ऑफ इंडियन सोसाइटी के फाउंडर कौन है, गोपाल कृष्ण गोखले। तो 19 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। और आपने ऑब्वियस सी बात है, आप सभी ने इस क्वेश्चन का right answer option number A ही दिया होगा।
क्योंकि आप सभी को पता है सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी को कब फाउंड किया गया था, 1915 में, याद रखना। किसके द्वारा? गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा। साथ ही साथ इसका उद्देश्य या एम क्या था, was to unite, unite and train Indians of different ethnicities and religion in welfare work. इसका मतलब इनका उद्देश्य क्या है कि अलग-अलग जातियों और धर्मों के भारतीयों को कल्याणकारी कार्यों में एकजुट करके और उसको प्रशिक्षित करने का उद्देश्य इसका था। और ये पहला सेक्युलर ऑर्गेनाइजेशन था हमारे कंट्री में, ठीक है। ये सारी चीज़ याद रखना। मेनली आपको ईयर याद होना चाहिए और गोपाल कृष्ण गोखले याद होने चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में मैंने आपसे पूछा है Mahatma Gandhi was profoundly influenced by the writing of. Mahatma Gandhi किसके लेखन से अत्यधिक प्रभावित थे? आपके ऑप्शन से हैं Bernard Shaw, Karl Marx, Lenin या लियो टॉल्स्टॉय। वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार आ चुका है और आपने इसको बहुत से एग्जामों में देखा भी होगा कि महात्मा गांधी किसके लेखन से अत्यधिक प्रभावित थे, तो वो थे आपके लियो टॉल्स्टॉय, ठीक है। तो ट्वेंटी का right answer option number D है। तो जितने भी स्टूडेंट ने बताया कि महात्मा गांधी जो हैं वो लियो टॉल्स्टॉय लेखन से अत्यधिक प्रभावित थे, वो बिल्कुल ही सही हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में मैंने आपसे पूछा है who favoured the Arctic home theory of the Aryans. Aryan के आर्कटिक होम थ्योरी का समर्थन किसने किया था? आपके ऑप्शन है पार्गिटर, ए सी दास, बाल गंगाधर तिलक या फिर जैकोबिक। तो आपको पता है कि वेरी इंपॉर्टेंट ये आपके वैदिक पीरियड, आपके वैदिक एज से ये कॉन्सेप्ट है। और जितने भी स्टूडेंट ने मेरी ये वीडियो नहीं देखी है, लेक्चर आपको मिल जाएगा Ancient history की playlist में जाकर चेकआउट करो, नहीं तो वैदिक पीरियड बाय सिद्धि तिवारी सर्च करेंगे तो भी आपको वो वीडियो मिल जाएगी। उसके अंदर मैंने बहुत अच्छी तरीके से सारी चीज़ें कॉन्सेप्ट क्लियर कर रखा है। जितने भी स्टूडेंट ने वो वीडियो देखी उनको ऑलरेडी ये बात पता है, जिन्होंने नहीं देखी आप जा कर के देखिए कि कौन सी थ्योरी किसने दी है। और एक वैदिक पीरियड से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन अगर आपसे पूछ लिया जाए, चाहे वो अर्ली वैदिक पीरियड से पूछा जाए, चाहे वो लेटर वैदिक पीरियड से पूछा जाए, आप लोग अपने एग्जाम में ईजिली से करके आ पाएंगे। तो अगर आप लोग वैदिक पीरियड से, वैदिक एज से रिलेटेड वीडियो लेक्चर देखना चाहते हो, अभी तक रिवीजन भी नहीं किया है, ज़्यादा डिटेल में नहीं पता, उस लेक्चर को देख लो, आपका काम बन जाएगा। उससे रिलेटेड कुछ भी आएगा तो आप इजीली से कर पाओगे। अदरवाइज़ आपको पता है कि आर्कटिक होम थ्योरी के आर्यंस जो हैं वो कहाँ से थे, कैसे थे, कहाँ रहने आए थे, उनका घर कहाँ था, इन सब पे बहुत सारी थ्योरीज बनाई गई। तो आर्कटिक होम थ्योरी याद रखना आपकी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा ये इसका समर्थन किया गया था। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का right answer option number C है। वैसे I know कि मैक्सिमम स्टूडेंट ने इसका आंसर बिल्कुल सही दिया होगा, ठीक है, क्योंकि सबने इसको ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में मैंने आपसे पूछा है प्राचीन भारत में जिस शल्य चिकित्सा का अभ्यास किया जाता है वह इनमें से किस विद्वान के कार्यों से जाना जाता है? The surgery that was practice in ancient India is known from the work of which of the following scholars. आपके ऑप्शन है ऐतरेय, सुश्रुत, चरक या फिर वाग्भट। आपने एनसीईआरटी पढ़ी होगी, वहाँ पे भी ये चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से मेंशन है और मैक्सिमम टाइम ये क्वेश्चन रिपीट भी होता है। तो जल्दी से मुझे आप लोग कमेंट करके बताओगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होने वाला है। इससे पहले मैं आप सभी को बताऊं, लेकिन उससे पहले आप सभी मुझे इस क्वेश्चन के बारे में बताने वाले हैं, तो जल्दी से कमेंट करके बताओ कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो अगर हम बात करें, आपने ऑलरेडी पता है जो सर्जरी के बारे में आप बात देखोगे वो किस में आप देखते हो, आप सुश्रुत में। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 22 का क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात करते हैं आपकी चरक संहिता भी आप लोगों ने सुना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें आपके संस्कृत टेस्ट है, ये आपकी आयुर्वेद की क्या है, संस्कृत टेस्ट है। इन दोनों में आप देखोगे इसमें, इसमें किसकी बात की गई है, इसमें आपकी मैंने अभी बताया इसमें आपकी सर्जरी की बात की गई है, चरक संहिता में आपकी मेडिसिन की बात की गई है, ठीक है। इसमें क्या अगर आपकी मेडिसिन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाए तो राइट आंसर क्या होगा आपका, चरक संहिता। लेकिन अगर सर्जरी से रिलेटेड पूछी जाए तो याद रखना सुश्रुत इसका राइट आंसर है। क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर आप एक्सप्लेनेशन भी देख सकते हैं। सुश्रुत संहिता सबसे महत्वपूर्ण प्राचीन चिकित्सा ग्रंथों में से एक है और चरक संहिता के साथ भारत में चिकित्सा परंपरा के मौलिक ग्रंथों में से भी एक है, ठीक है। और ये फादर ऑफ सर्जरी इन्हें जनक कहा जाता है किसे, सुश्रुत को। चलिए आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 में आप सभी से पूछा गया है, आपको बताना है नाना फडणवीस का मूल नेम, ओरिजिनल नेम क्या था, ये पूछा है। मादाजी सिंधिया, तुकोजी होलकर, नारायण राव, बालाजी जनार्दन भानु। अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो याद रखना नाना फडणवीस का जो मूल नेम है, ओरिजिनल नेम है, वो क्या है आपका, बालाजी जनार्दन भानु, ठीक है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी। जितने भी स्टूडेंट ने क्वेश्चन नंबर 23 का डी बताया वो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 में पूछा गया है कि प्रयाग शहर का नाम इलाहाबाद अल्लाह का शहर किसके द्वारा रखा गया था? The city of Prayag was named Allahabad the city of Allah by Aurangzeb, Akbar, Shahjahan या फिर बहादुर शाह जफर। जल्दी से कमेंट करके बताओ। वीडियो को लाइक शेयर अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया है, जल्दी से कर दो।
और वीडियो पसंद आ रही तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि आज के क्वेश्चंस आपको कैसे लगे, कुछ नया आपको मिला प्रैक्टिस करने के लिए। तो चलिए अगर बढ़ते हैं, अगर आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाए तो city of Prayag was name Allahabad, the city of Allahabad ये किसके द्वारा रखा गया, तो आप सभी को पता है अकबर के द्वारा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का right answer option number B है। तो जितने भी स्टूडेंट ने ऑप्शन नंबर बी बताया वो सही है। बात करते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन की, तो आप नेक्स्ट स्लाइड पे देख सकते हैं। सम्राट अकबर ने इलाहाबाद के नाम से शहर की स्थापना की थी, जो बाद में इलाहाबाद बन गया, जिसका अर्थ है अल्लाह का शहर, संगम के रणनीतिक महत्व से प्रभावित। तो आप लोग देख सकते हो आज प्रेजेंट टाइम में then finally इसको प्रयागराज में कन्वर्ट कर दिया वापस, लेकिन ये अकबर ने इलाहाबाद के नाम से शहर की स्थापना की थी, जिसे हम बाद में इलाहाबाद या फिर इलाहाबाद के नाम से जानते हैं। और इसका मतलब क्या है, अल्लाह का शहर, द सिटी ऑफ अल्लाह। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अपने लास्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव आप सभी के सामने ये रहा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव बहुत ध्यान से देखना। मदन मोहन मालवीय ने द हिंदुस्तान टाइम्स के वित्त पोषण के लिए इनमें से किस बैंक से ऋण लिया था? वेरी इंपॉर्टेंट है, देख लो इस तरीके से भी आते हैं, हिस्ट्री का ही, Modern History का ही क्वेश्चन है। From which of the following bank did Madan Mohan Malviya take loan for financing the Hindustan Times? आपका ऑप्शन है State Bank of India, Punjab National Bank, Bank of Maharashtra या बैंक ऑफ बड़ौदा। तो जल्दी से इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताइए, और इसका आंसर के बाद आप सभी मुझे साथ में बताओगे आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव स्कोर किसका कितना रहा, और नेक्स्ट वीडियो जो है आप लोग किस पे चाहते हो, पर्टिकुलर किसी टॉपिक पे पढ़ना चाहते हो तो अभी आपके पास टाइम है, तो आप लोग उस टॉपिक का नाम नीचे मेंशन कर सकते हैं। सबसे ज़्यादा जिस पे कमेंट आएगा हम उस पर बात करेंगे। बाकी ये टेस्ट सीरीज़ मैं लाती रहूँगी जिसमें आपको ancient, medieval, modern, world history के क्वेश्चंस मिलते रहेंगे। और अब मैं कोशिश कर रही हूँ, मैं ट्राई कर रही हूँ कि जैसे कि आप लोगों की रिक्वेस्ट है कि मैम आप जो है delhi university के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर के ऊपर भी क्वेश्चंस लेकर के आओ, उस पर लो, तो एक मैं वो भी एक टेस्ट सीरीज़ में लाऊंगी जिसमें आपके लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चंस मैं रखूँगी। तो नेक्स्ट वीडियो आपको उस पर देखने को मिलेगी। क्लियर हो गया? तो वो वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि आपको टाइम टू टाइम अपडेट मिले। बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जो भी वीडियो आपको चैनल पे मिले उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो याद रखना मदन मोहन मालवीय ने हिंदुस्तान टाइम के लिए वित्त पोषण के लिए कौन से बैंक से लोन लिया था, तो याद रखना वो है आपका पंजाब नेशनल बैंक। ठीक है, ट्वेंटी फाइव का right answer option number B है। ऑलरेडी आपने इसको पढ़ा हुआ होगा तो ये किसी का भी गलत नहीं होना चाहिए। अब जल्दी से वीडियो में कमेंट करके नीचे सभी मुझे बताएंगे कि आउट ऑफ ट्वेंटी फाइव आप सभी का स्कोर कैसा रहा। वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर करना आप में से किसी को भी नहीं भूलना है। आशा करती हूँ आज की वीडियो आप सभी को बहुत ही पसंद आई होगी। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये मेरा हिस्ट्री इंस्टाग्राम हैंडल है history Edupoint, आप सभी मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं। Telegram Channel है हिस्ट्री स्क्वाड विद सिद्धि, सर्च कर सकते हैं। डाउट हो कोई कोई भी क्वेरी तो history Edupoint है, आप लोग इसको सर्च कर सकते हैं। अदरवाइज लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। कोई भी डाउट कोई भी क्वेरी आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज की क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो आप किस पे चाहते हैं मुझे अपडेट ज़्यादा से ज़्यादा जिसका कमेंट रहेगा जिस टॉपिक पे, मैं उसी पे वो लेक्चर्स लेकर के आऊँगी। तो स्टूडेंट आज की वीडियो में बस इतना। आज की वीडियो कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.